तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी की इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। किसान आंदोलन थमने का नाम नहीं ले रहा है। जो कुछ 26 जनवरी को हुआ उसकी डिटेल में आपको कहानी सुनाई थी, जो आईटीओ पे हुआ, जो लाल किले पे हुआ ट्रैक्टर रैली के दौरान। दिल्ली पुलिस अब तक करीब 35 से ज़्यादा एफआईआर दर्ज कर चुकी है। कई किसान नेताओं के भी नाम हैं। उसके बाद यूपी सरकार ने एक आदेश दिया अपने डीएम पुलिस को कि गाजीपुर बॉर्डर पे जो किसान बैठे हैं उस जगह को खाली कराई जाए। कल शाम को एक्शन होना शुरू भी हो गया था, लग रहा था कुछ होगा और किसान हट जाएंगे, लेकिन फिर सारी चीज़ें थोड़ी देर में बदल गई। किसान संगठनों ने यह ऐलान किया है कि जब तक उनकी मांगें नहीं मानी जाएंगी वो उनका आंदोलन जारी रहेगा। किसान अलग-अलग संगठन जो बैठे हुए हैं, चाहे वो सिंघू बॉर्डर हो या टिकरी बॉर्डर हो या फिर गाजीपुर बॉर्डर हो, उनका ये कहना है कि 26 जनवरी को जो कुछ हुआ उसकी जांच होनी चाहिए। लाल किले पे तिरंगे के साथ पैरेलल जो एक दो और झंडे फहराए गए वो कौन लोग थे उसकी भी जांच होनी चाहिए, क्योंकि उनका दावा है कि इसमें कहीं भी किसान शामिल नहीं थे, बल्कि ट्रैक्टर रैली के नाम पर कुछ शरारती तत्व, कुछ असामाजिक तत्व उसका हिस्सा बन गए और उन्होंने ये सारी चीज़ें की। जो रूट भी तोड़ा उन लोगों ने तोड़ा, और ये किसान आंदोलन को बदनाम करने की एक साजिश और एक कोशिश है ताकि किसानों पे दबाव बनाया जाए कि आप कानून व्यवस्था के ख़िलाफ़ हैं, जिस तरीके की चीज़ें हुई हैं, एफआईआर एक एक करके दर्ज हो रही हैं। तो उनका कहना है कि ये सारी चीज़ें एक साजिश के तहत हो रही हैं और सरकार पे उनका इल्ज़ाम है, पुलिस पर उनका इल्ज़ाम है कि ये सब आंदोलन को ख़त्म करने का एक तरीका है। तो ये किसानों की तरफ से है। दिल्ली पुलिस अपनी कानून व्यवस्था की जिम्मेदारी निभाती है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि चूँकि रैली की इजाज़त दी गई थी इसलिए उनको दिल्ली में दाखिल होने दिया गया, लेकिन उन्होंने शर्तें तोड़ी, रूट बदले, हिंसा की और जो कुछ लाल किले पे हुआ वो भी गलत था। तो अभी दोनों तरफ से बात बनी नहीं है, बल्कि कल रात से अब किसानों की तादाद भी थोड़ी बढ़ती जा रही है। ख़ासतौर पर अब मुझे लगता है सिंघू बॉर्डर की बजाय गाज़ीपुर बॉर्डर पर फोकस ज़्यादा हो गया है। और एक किसान नेता कल रोए भी और उसके बाद वेस्टर्न यूपी में उसका काफ़ी असर भी हुआ और बहुत सारे किसान ट्रैक्टर लेकर अब गाज़ीपुर की तरफ बढ़ने लगे हैं। तो देखिए क्या कुछ होता है। दो महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया, अभी तक कोई हल निकला नहीं है। आज से पार्लियामेंट का सेशन भी शुरू हो गया, बजट सेशन, और उसमें राष्ट्रपति के जो भाषण उसका बहुत सारे जो अपोजिशन के लिए नेता हैं और अपोजिशन पार्टी है करीब अट्ठारह उन्नीस, उसने इसका बायकॉट भी किया, संसद के अंदर भी धरने दिए गए। और उनका भी ये मानना है विपक्षी पार्टियों का कि इस कानून को लेकर सरकार बात करे, कानून वापस ले। तो गहमा गहमी होंगे आने वाले कुछ दिन इस वजह से कि एक तो ये बजट सत्र चल रहा है, आज से शुरू हुआ है, एक फरवरी को बजट पेश होना है, पार्लियामेंट चल रहा है और एक तरफ किसान बैठे हुए हैं, तो राजनीतिक हलचल थोड़ी ज़्यादा होगी अब। और क्या कुछ निकलता है, कुल मिलाकर हर देशवासी की दुआ यही है कि इसका कोई हल निकले, किसान अपने घरों को लौटें, सब कुछ शांतिपूर्ण हो और मिल बैठकर बात करके इसका हल निकालना चाहिए। तो फिलहाल किसान आंदोलन को लेकर यही अपडेट है। मुझे लगा कि कहानी शुरू करने से पहले आपको ये अपडेट देना चाहिए। अब आते हैं आज की कहानी के ऊपर। न मालूम अब तक कितने सीरियल किलर की आपको कहानी सुना चुका हूँ। हर सीरियल किलर की कहानी बड़ी अजीब अजीब होती है, मकसद मोटिव अजीब होता है। लेकिन एक शख्स जिसको उसकी बीवी से धोखा मिला, बीवी ने उसे धोखा दिया और ये बात उसके दिल में घर कर गई। ऐसे बहुत सारी चीज़ें होते हैं, रास्ते होते हैं जिससे फिर आदमी इससे उबर जाता है, निकल जाता है। लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। जो बीवी ने उसे धोखा दिया, बदले में उसने तय किया कि वो उन औरतों को धोखा देगा, मतलब कत्ल करेगा जो दूसरों की बीवियां हैं, ताकि यह एहसास हो उनको कि धोखा देने का अंजाम क्या होता है। तो एक शख्स जिसको अपनी बीवी ने धोखा दिया, उसे छोड़कर किसी और के साथ भाग गई, उसका बदला लेने के लिए उसने एक एक कर 18 औरतों के कत्ल किए। ये कहानी का एक पहलू है। दूसरा पहलू है जो हमारी कानून व्यवस्था पर सवाल उठाता है। इसमें से जब उसने 11 कत्ल किए तब पुलिस ने उसे पकड़ लिया। पकड़ने के बाद मुकदमा चला, अदालत में कार्रवाई शुरू हुई। इस दौरान में उसे उम्र कैद की सजा भी सुना दी गई, जेल में डाल दिया गया। जेल में रहते हुए अचानक उसकी तबीयत खराब होती है, फिर उसे हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया जाता है, उसके दिमागी हालत की भी इलाज किया जाता है। लेकिन हॉस्पिटल में जाने के बाद वो वहां से भाग जाता है, फिर बाहर आता है। बाहर आने के बाद इस बार वो 5 कत्ल और करता है। 11 कत्ल में उम्र कैद की सजा हुई। सोचिए, उम्र कैद की सजा, और वो शख्स वापस जेल से बाहर आता है, भागता है, फिर 5 औरतों को मारता है। इसके बाद फिर पकड़ा जाता है, फिर वापस जेल में डाला जाता है। जेल में जाता है, उसके बाद उसे जमानत पर बाहर कर दिया जाता है। अब वो जमानत पर बाहर आता है तीसरी बार और फिर 2 कत्ल करता है। तो 11, 5, 16 और 2 18, कुल 18 कत्ल एक शख्स के नाम, और वो अभी इसी महीने पकड़ा गया। कहानी हैदराबाद की है। हुआ यूं कि जो पिछला साल खत्म हुआ दिसंबर 30 तारीख, 30 दिसंबर की बात है, हैदराबाद के जो बंजारा हिल्स के पास एक महिला की लाश मिलती है। चेहरा बुरी तरह से जला हुआ था। पोस्टमार्टम होता है, पता चलता है कि चेहरे को किसी शराब या फिर पेट्रोल डालकर जलाया गया। महिला की उम्र करीब 30 साल के दरमियान थी। वहां की पुलिस टास्क फोर्स मामले की जांच करती रहती है। इसी दौरान में वहां से कुछ दूरी पर एक और महिला की लाश मिलती है। उसकी उम्र भी करीब 30 साल के आसपास थी।
पुलिस अभी दोनों कत्ल को एक साथ जोड़कर नहीं देख रही थी। तफ्तीश चलती रहती है। करीब 18 दिन की ज़बरदस्त तफ्तीश के बाद बहुत सारे सीसीटीवी फुटेज खंगालने, कुछ पुराने जो क्रिमिनल हैं उनसे पूछताछ करने के बाद पुलिस को कुछ सुराग मिलता है और फिर पुलिस एक शख्स एक शख्स को उठाती है जिसका, जिसकी उम्र करीब 45 साल, नाम रमुलू। जैसे ही पुलिस से रमुलू का आमना सामना होता है तो पुलिस उससे पूछताछ करती है। थोड़ी देर के बाद वो दोनों कत्ल की बात मान लेता है। अभी तक पुलिस को यही मालूम था कि इसने ये दो कत्ल किए, लेकिन इसकी गिरफ्तारी की खबर हैदराबाद पुलिस के बाकी थानों और लोगों को जब मिलती है और पता चलता है कि गिरफ्तार रमुलू है, उसकी तस्वीर देखते हैं तो वो चौंक उठते हैं। कहते हैं इस शख्स ने तो पहले भी कत्ल किया है, ये तो वो शख्स है जो जेल से भागा हुआ है, फिलहाल बेल पर आया है और 16 कत्ल इसके नाम। अब टास्क फोर्स की हवा ख़राब होती है। इसके बाद पूरे मामले की जांच की जाती है, सारे पुराने फाइल खोले जाते हैं, अदालत से जो बेल मिला अदालत के रिकॉर्ड निकाले जाते हैं। फिर पता चलता है कि जिस शख्स को दो कत्ल के इल्ज़ाम में हैदराबाद पुलिस ने गिरफ्तार किया, दरअसल उसके सर पर पहले से ही 16 कत्ल के इल्ज़ाम है, जिनमें से 11 कत्ल में उसे ऑलरेडी उम्र कैद की सज़ा हो चुकी है। बाकी के सात कत्ल में अभी फैसला आना बाकी है, बल्कि दो कत्ल में तो अभी मुकदमे की शुरुआत भी नहीं हुई। तो पुलिस ये सारी चीज़ों को जब एक साथ जोड़कर देखती है, फिर सिलसिलेवार सारी कहानियां जब जुड़ती हैं तो पुलिस को पता चलता है कि 2001 में लुलु इसना रमुलू नाम के शख्स की शादी होती है। तब उसकी उम्र थी करीब, यंग था एकदम। शादी के बाद वो बड़ा खुश था, लेकिन शादी के कुछ वक्त बीतते हैं, कुछ महीने बीतते हैं, रमुलू को अपनी बीवी पे शक होता है कि उसका किसी और के साथ अफेयर है। दोनों में फिर झगड़ा वगड़ा भी होता है। कुछ दिन के बाद उसकी बीवी भाग जाती है। पता करता है रमुलू तो पता चलता है कि वो उसी शख्स के साथ भागी जिसके बारे में उसे शक था कि इन दोनों के बीच में कुछ अफेयर है। बीवी का यूं धोखा देकर किसी और के साथ भाग जाना रमुलू के दिल में बैठ जाता है और अब वो बदला लेने की फिराक में होता है। इसके बाद सबसे पहले वो अपनी बीवी से ही बदला लेना चाहता था। एक दिन मौका मिलते ही वो अपनी बीवी का गला दबाता है, उसे मारता है, उसके चेहरे को शराब से जलाता है और मौके से भाग जाता है। कायदे से अगर देखा जाए तो बीवी ने उसे धोखा दिया था, बीवी से उसने बदला लिया, कहानी खत्म हो जानी चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं। अब उसके दिमाग में आता है कि चूंकि उसकी बीवी ने उसे धोखा दिया तो बहुत सारी और ऐसी औरतें हैं जो अपनी शायद पति को धोखा देती हैं, तो और उनके ये एहसास दिलाने के लिए कि धोखे की सज़ा क्या होती है, उसने औरतों का कत्ल करने की एक तैयारी शुरू कर दी। इसके लिए ख़ासतौर पर उसने जगह चुनी ऐसी, उन औरतों को अपना निशाना बनाने की सोची जिनकी उम्र तीस के आसपास, पच्चीस, तीस, पैंतीस साल, जो वहाँ पे ताड़ी और शराब, जो देसी शराब है, वहाँ की बस्तियों में रहने वाली, वहाँ के उनके जो पति काम करते हैं ऐसे इलाकों में, तो वो ऐसे इलाकों में घूमता, अपने शिकार को ढूंढता और फिर कोई शिकार मिलता उसे बहला फुसला कर कहीं सुनसान जगह पर ले जाता, उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता, चाहे पैसे देकर या ज़बरदस्ती, शराब पिलाता, कई बार नशे में भी उसने ऐसा किया, और फिर गला घोट कर या पत्थर और किसी और चीज़ से सर को कुचल कर वो उसका कत्ल कर देता। अपने कई विक्टिम को उसने कत्ल करने के बाद जो शराब वो पी रहा होता साथ में ले जाता, विक्टिम को भी पिलाता, वो उसके चेहरे पे लाश में डाल देता और आग लगा देता ताकि उसकी शिनाख्त ही ना हो सके। तो ऐसी एक के बाद एक कई जली हुई लाशें जब मिलनी शुरू हुई, जिसमें चेहरा ही खासतौर पर जलाया गया था और कुछ अगर सामान होता तो वो लूट कर चला जाता, तो हैदराबाद पुलिस के काम खड़े हुए, क्योंकि तरीका एक था, मॉडस ऑपरेंडाई एक तरीके का था। तो पुलिस ने अब केस की तफ्तीश शुरू की। तो जब तफ्तीश शुरू की तो धीरे धीरे लोगों के बयान से जो हुलिया सामने आया वो रामुलू का था। इसके बाद पुलिस ने स्केच बनाए, बाकी चीज़ें बनाई और फिर रामुलू को पहली बार 2009 में नरसिंघी के नज़दीक, जो हैदराबाद में ही है, वहाँ से गिरफ्तार कर लिया गया 2009 में। 2001 से उसने क्राइम करना शुरू किया था, आठ साल तक वो क्राइम करता रहा, लेकिन पहली गिरफ्तारी हुई उसकी 2009 में। और जो गिरफ्तारी हुई आखिरी कत्ल के सिलसिले में, तो जब पुलिस ने उससे पूछताछ की तो उसने फिर अपने सारे जुर्म कबूल कर लिए। उसने कहा कि वो 2001 से अब तक आठ सालों में ग्यारह औरतों का कत्ल कर चुका है और सभी को एक तरीके से मारा, या तो गला घोट कर या पत्थर से, और फिर उनमें से कुछ को छोड़ दिया क्योंकि उसके पास शराब बची नहीं। जहाँ जहाँ शराब नहीं बची वहाँ वहाँ उसने उन महिलाओं के चेहरे नहीं जलाए, क्योंकि कोई और दूसरी चीज़ थी नहीं उसके पास और वो पेट्रोल और बाकी चीज़ लेकर जाता नहीं था। तो वो कुछ शराब की मात्रा बचा कर रखता था कत्ल करने के बाद चेहरा जलाने के लिए। लेकिन कई बार वो पूरा पी गया तो उसके पास शराब बची नहीं, तो फिर वो बिना चेहरा जलाए हुए मौके से भाग गया। 2009 में रामुलू की गिरफ्तारी होती है। सारे एक एक करके पुलिस उन 11 कत्ल की कड़ियों को जोड़ती है, चार्जशीट अदालत में दाखिल करती है। अदालत में ये मामला पहुंचता है, सुनवाई शुरू होती है। इसके बाद फरवरी 2011, दो साल के अंदर अंदर हैदराबाद की एक लोकल कोर्ट अपना फैसला सुनाती है और रमुलू को इन 11 औरतों के कत्ल के इल्ज़ाम में उम्र कैद की सज़ा सुना देती है। रमुलू अब जेल चला जाता है। जेल जाने के बाद उसकी तबीयत थोड़ी सी वो जेल में दिखाता है कि बिगड़ रही है या कुछ है, वो दिमागी हरकत भी उसकी कुछ अजीब सी थी, ऊट पटांग बातें करता था, अजीब हरकत करता था। तो जेल स्टाफ को लगा कि इसकी पता नहीं मेंटल हालत ठीक है कि नहीं, तो इसीलिए उसको फिर एक सरकारी हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया गया। वो सरकारी हॉस्पिटल में एडमिट जब हुआ तो 2011 फरवरी में उसे उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई और दिसंबर 30 दिसंबर बल्कि 2011, 30 दिसंबर 2011 को हॉस्पिटल में इलाज के दौरान वो पांच और कैदियों के साथ उस सरकारी हॉस्पिटल से भाग गया। पुलिस की तमाम सुरक्षा के बावजूद उसे काफ़ी ढूंढा गया, इधर उधर पुलिस की टीम गई, हाथ पैर भी फूले हुए थे, ग्यारह कत्ल, ग्यारह औरतों का कातिल और इस तरीके से भाग जाना मतलब बाकी औरतों की सुरक्षा के लिए खतरा था, तो उसको पकड़ना बहुत ज़रूरी था। पुलिस उसके पीछे लगी रही लगातार, लेकिन वो पुलिस को चकमा देकर भागता रहा। आखिरकार मई 2013, मतलब दिसंबर 2011 में वो भागा, पूरे 2012 में वो अरेस्ट नहीं हुआ और 2013 में भी जब छः महीने लगभग गुजरने वाले थे तब मई में एक मुखबिर की शिकायत, एक निशानदेही पर रामुलू को हैदराबाद के करीब से ही गिरफ्तार कर लिया गया। तो 2011 में उम्र कैद की सज़ा हुई, 2011 में वो हॉस्पिटल से भाग गया और करीब डेढ़ साल के बाद 2013 मई में वो दोबारा अरेस्ट हुआ। दोबारा अरेस्ट जब हुआ तो उसे वापस जेल भेजा गया क्योंकि ऑलरेडी उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट उम्र कैद की सज़ा थी। लेकिन जब दोबारा गिरफ्तारी हुई तो पता चला, फिर उसने कबूल किया कि इन डेढ़ सालों में जेल से भागने के बाद उसने पांच और औरतों को मार डाला है। अब उन पांच केस स्टडी को और जांच की गई, इन्वेस्टिगेट किया गया और वहां से जो कुछ विटनेस थे उन्होंने देखा और पहचाना और माना, और फिर यह तय हुआ कि यही वो पांच औरतों का कातिल है। तो नाइन तक जिसने ग्यारह, टू थाउजेंड नाइन तक ग्यारह औरतों को मारा था, इलेवन में वो जेल से भागता है, थर्टीन में पकड़ा जाता है और इन डेढ़ साल में पांच औरतों को वो और मार डाल देता है। तो अब ये सोलह टोटल अब तक उसके ऊपर ये सारे केस आ गए। ये जो बाकी के पांच थे, अब ये मामला नए सिरे से मुकदमा शुरू हुआ, 2013 का ये मामला था और ये चलता रहा। इसी दौरान में उम्र कैद के फैसले के खिलाफ ये हाई कोर्ट में पहुंच जाता है और हाई कोर्ट में अपील करता है कि उसके खिलाफ पुख्ता सबूत नहीं है, निचली अदालत के जो फैसले हैं वो गलत है, कोई सबसे अहम विटनेस भी इस केस में नहीं है, तो इसलिए उसको बरी कर दिया जाए।
2020 में 2020 में मामला ये हाईकोर्ट में चल रहा था और हाईकोर्ट किसी ग्राउंड पर रामुलू को जमानत दे देती है। 16 औरतों का कातिल, 11 कत्ल के बाद जेल से भागा हुआ एक मुजरिम, जो भागने के बाद डेढ़ साल में पांच और कत्ल करता है, उसके बाद वो फिर से जेल जाता है और हाई कोर्ट सोलह सोलह औरतों के कातिल को फिर जमानत दे देती है। वो जमानत पर बाहर आ जाता है, कुछ दिन शांत रहता है 2020 में। इसके बाद दिसंबर में वो अपने दो शिकार फिर से करता है, एक 30 दिसंबर को और एक उससे पहले 24 दिसंबर को शायद तारीख थी। और अभी जनवरी में 18-19 जनवरी को उसके बारे में पुलिस को पुख्ता जानकारी मिलती है, लेकिन तब तक यही था कि ये दो औरतों का कातिल, लेकिन आगे जांच होती है तो पता चला ये तो पहले ही 16 औरतों को मार चुका है, उम्र कैद की सज़ा काटने वाला एक मुजरिम है, और तब उसका खुलासा होता है और अब वापस से वो फिर जेल में है। अब यहाँ दो तीन सवाल हैं। एक पहला कि 11 औरतों का एक कातिल जो कि इतना खतरनाक है समाज के लिए, वो इतनी आसानी से कैसे भाग गया? नंबर दो, भागने के बाद वो डेढ़ साल तक पुलिस के हाथ नहीं आया और इन डेढ़ सालों में पांच पांच कत्ल हो गए और उन पांच कत्ल के बाद भी पुलिस उस तक नहीं पहुंच पाई। तीन, अब सोलह कत्ल करने के बाद भी वो जमानत पा जाता है और बाहर आ जाता है और फिर दो और मासूम औरतों की जान ले लेता है। तो कहीं ना कहीं ये पूरी पुलिस, अपनी जुडिशियल सिस्टम, इसके ऊपर भी एक सवाल उठता है कि ऐसे खूंखार, ऐसे खौफनाक कातिल को, सीरियल किलर को कैसे जमानत मिल जाती है, कैसे वो जेल से भाग जाता है, कैसे वो पुलिस को गुमराह करता है और कैसे अट्ठारह अठारह जिंदगियां ले लेता है। रामुलु की कहानी सबक है, बल्कि एक केस स्टडी भी है, कैसे सीरियल किलर के साथ कैसे पेश आना चाहिए, कितनी सख्ती होनी चाहिए, उसकी वो भाग न सके इसके लिए कितनी निगरानी होनी चाहिए। ये बातें जो है ये इस केस से हमें सीखने को मिलता है। तो इस कहानी में आज इतना ही, लेकिन बहुत दिन हो गए, कई लोगों ने शिकायत भी थी कि आजकल हमारे मेल का आप जवाब नहीं देते, तो कुछ लोगों के मेल भी हैं तो आपको वो बताता हूँ। आनंद है, इन्होंने कई कहानी की फरमाइश की है, तो आनंद साहब मैं जल्दी आपको कहानी सुनाता हूँ जो आपने एक लिस्ट भेजी है। शिवम उपाध्याय और इन्होंने कुछ भेजा है, इनकी भी फरमाइश जल्दी पूरी होगी। इसके अलावा आरफीन हैं, लगातार कहानी देखते हैं, तारीफ़ करते हैं। दीपक दुबे हैं, और दीपक दुबे ने ये फरमाइश की थी कि हैदराबाद की सीरियल किलर रामुलू की कहानी सुनाइए, तो इन्होंने कुछ और भी कहानी की बात की है, तो दीपक दुबे साहब आपकी फरमाइश पूरी हो गई। अंकित गुप्ता हैं, इन्होंने लाल किले के बारे में कुछ बताने को कहा है, तो इनसे बात होगी जल्दी ही। इसके अलावा संजय पाठक हैं और माहीन मोहम्मद हैं, अजय सिंह हैं, इसके अलावा चेतन सिंह हैं, कमल वशिष्ठ हैं, अर्श बाजवा हैं, दृश्यम की कहानी सुनना चाहते हैं, आर श्रीवास्तव हैं, इन्होंने लुटियंस दिल्ली की कहानी पे कहा कि बहुत जानकारी मिली, तो थैंक यू वेरी मच. आप लोगों के लिए यही कहानी सुनाता हूँ, आप लोगों को पसंद आए तो बहुत दिल से शुक्रिया। राहुल राजन हैं, अरविंद हैं, सैंडी हैं, अक्कीज़ व्लॉग हैं, रोहित द्विवेदी हैं, और लाल किले की स्टोरी जो उस दिन थी उसके लिए थैंक्स बोला है, थैंक यू वेरी मच आपका। सुनील शर्मा हैं, प्रीति नरूले हैं, किसान ट्रैक्टर रैली पे जो एपिसोड थी उसकी इन्होंने तारीफ की, थैंक यू प्रीति। आशीष ठाकुर हैं, इसके अलावा संजित कुमार, शेख मुश्ताक, ग्रविन अरोड़ा, नवी सिद्धू, राहुल कुमार, सुरित रंजन, शिवम घातक, अमन सिंह, अभिजनन सैमसल ससमाल सॉरी, दीपक खरे, केट के, समीर अंसारी, एक हुमा बुखारी हैं, इन्होंने एक कहानी लिखी है। हुमा जी मैं जल्दी उसके ऊपर इन्वेस्टिगेट करके और आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। हिमांशु खुराना, इसके अलावा विश्व प्रकाश मिश्रा, सम्राट कम्युनिकेशन, असद कमाल, रजत बरुआ, सुदीप चक्रवर्ती, ए पांडे, मुनीश यादव आनंद, राहुल भट्टाचार्य, एस के फैजल अली फैज़ल अली, मयंक राठौड़, रंजन, रूपाली सिंह, सुधीर यादव, एस सिंह, रविंदर सिंह, हिमांशु, संकल्प पांडे, कुलविंदर धालीवाल, भास्कर राव, हिमांशु शेखर, दिव्यांशु कुमार शर्मा, शालिनी सोनी, एस देशमुख, मनीष, नवेद अंजुम, शुभम सौरभ, मनहर खन्ना, सुदीप, आशीष राज, मार्क रेमन, Shahab Ahmed, MSD Mirza, Adil Ahmed, Girish Pilankar, Abhiranjan, Niket Agarwal, Shashank Mishra, Yadav Anand, Raman Handa, Naresh Lakauji, Sudhir Yadav, Nasir CP, Sonu Shah, Raman Handa, Lokesh Krishna, D Singh, Ram Patil, A Jain और निशांत खेलकर। आप लोगों की बहुत सारी लिस्ट भी है कहानियों की, बारी बारी से ज़रूर पूरी होगी, लेकिन आज कहानी में इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.